हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तमजीद आलम और स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे samanya gy¡an के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके आने वाले samanya gy¡an प्रतियोगिता के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला प्रश्न है, इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका सही जवाब है इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलोर में है। अगला प्रश्न है, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? इसका सही जवाब है चीन में कागज का आविष्कार हुआ। अगला प्रश्न है, खट्टे फलों में कौन सा एसिड होता है? इसका सही जवाब है खट्टे फलों में साइट्रिक एसिड होता है। अगला प्रश्न है, भारत में प्रधानमंत्री के ओहदे को क्या माना जाता है? इसका सही जवाब है कार्यकारी प्रमुख भारत में प्रधानमंत्री के ओहदे को माना जाता है। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? इसका सही जवाब है सिद्धार्थ गौतम बुद्ध का बचपन का नाम था। अगला प्रश्न है, ताजमहल, बीबी का मकबरा, एतमाद उद दौला किस चीज़ के स्मारक हैं? इसका सही जवाब है मृत व्यक्ति के स्मारक हैं। अगला प्रश्न है, सम्राट अशोक किसका उत्तराधिकारी था? इसका सही जवाब है बिंदुसार का उत्तराधिकारी था सम्राट अशोक। अगला प्रश्न है, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? इसका सही जवाब है राष्ट्रपति भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति होता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को पहली बार कब संशोधित किया गया? इसका सही जवाब है सन 1950 ईस्वी में भारतीय संविधान को पहली बार संशोधित किया गया। अगला प्रश्न है, रॉलेट एक्ट को किस वर्ष लागू किया गया? इसका सही जवाब है सन 1919 में रॉलेट एक्ट को पारित किया गया। अगला प्रश्न है, महाराणा प्रताप बुलबुल किसे कहते थे? इसका सही जवाब है महाराणा प्रताप अपने घोड़े को बुलबुल कहते थे। अगला प्रश्न है, बॉक्सर इवांडर होलीफील्ड को किस नाम से जाना जाता है? इसका सही जवाब है द रियल डील के नाम से बॉक्सर इवांडर होलीफील्ड को जाना जाता है। अगला प्रश्न है, पोंगल किस राज्य का त्यौहार है?
इसका सही जवाब है तमिलनाडु राज्य का त्यौहार है पोंगल। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी की सभ्यता का बंदरगाह कहाँ पर था? इसका सही जवाब है सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह लोथल में था। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगला प्रश्न है, जैन धर्म में महावीर को क्या माना जाता है? इसका सही जवाब है वास्तविक संस्थापक माना जाता है जैन धर्म में महावीर को। अगला प्रश्न है, गिद्धा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? इसका सही जवाब है गिद्धा और भांगड़ा पंजाब राज्य के लोक नृत्य हैं। अगला प्रश्न है, मगध के उत्थान के लिए कौन सा शासक उत्तरदायी है? इसका सही जवाब है बिंबिसार मगध के उत्थान के लिए शासक उत्तरदायी है। अगला प्रश्न है, भारत में professional T twenty cricket league को क्या कहते हैं? इसका सही जवाब है आईपीएल भारत में professional T twenty cricket league को कहते हैं। दोस्तों, आईपीएल का फुल फॉर्म क्या होता है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। अगला प्रश्न है, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया? इसका सही जवाब है जॉन लॉगी बेयर्ड ने टेलीविज़न का आविष्कार किया। अगला प्रश्न है, संसद में कौन से दो हाउसेस हैं? इसका सही जवाब है पहला लोकसभा और दूसरा राज्यसभा। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? इसका सही जवाब है गोवा भारत का सबसे छोटा राज्य है। अगला प्रश्न है, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? इसका सही जवाब है रजिया सुल्तान भारत की पहली महिला शासिका थी। अगला प्रश्न है, रामायण के लेखक कौन थे? इसका सही जवाब है वाल्मीकि रामायण के लेखक थे। अगला प्रश्न है, भारत में ब्लू सिटी के नाम से किस शहर को जाना जाता है? इसका सही जवाब है जोधपुर को ब्लू सिटी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, भारत में कौन सी नोट इशू सिस्टम फॉलो की जाती है? इसका सही जवाब है मिनिमम रिजर्व सिस्टम भारत में फॉलो की जाती है। अगला प्रश्न है, फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब किया गया?
इसका सही जवाब है एक मई उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई। अगला प्रश्न है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब किया गया? इसका सही जवाब है मई 1934 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, jal ka ph man kitna hota है? दोस्तों, आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इसका सही जवाब है jal ka ph man 7 होता है। अगला प्रश्न है, दूध का ph man kitna hota है? इसका सही जवाब है 6.4 दूध का pH मान होता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने नई कैबिनेट मंत्री वाली वीडियो नहीं देखे हैं तो एंड स्क्रीन पे क्लिक करके ज़रूर देख लीजिएगा। उसमें कुछ नए कैबिनेट मंत्री लिस्ट हुए हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।